अपार भरोसा जताया था और अपने निर्वाचित जन प्रतनिधियों के माध्यम से मुझे भारत के राश्पती के रूप में चुना था आज मेरा कारकाल फूरा हो रहा है इस अवसर पर मैं आप सभी के साथ कुछ बातें साजा करना चाहता हूँ सबसे पहले मैं आप सभी देशबासियों के प्रती तथा आपके जन प्रतनिधियों के प्रती हार्दिक करतक्यता व्यक्त करता हूँ पूरे देश में अपनी यात्राओं के दौरान नागरिकों के साथ हुए संबाद और संपर्क से मुझे निरंतर प्रेड़ना मिलती रही छोटे छोटे गाओं में रहने वाले हमारे किशान और मजदूर भाई बहन, नई पीड़ी के जीवन को समारने वाले हमारे सिक्षक, हमारी बिरासत को सम्रद बनाने वाले कलाकार, हमारे देश के विभिन आयामों का अध्यान करने वाले विद्वान, देश की सम्रद्धी बढ़ाने वाले उद्यमी, देशवासियों की सेवा करने वाले डाक्टर वा नर्स, राष्ट निर्मान में सनलगन वाइज्ञानिक वाइंजीनियर, देश की नियाए बवस्था को योगदान देने वाले नियाए अधीस वाधिवक्ता, प्रशासन तंत्र को सुचार रूप स चलाने वाले सिविल सर्वेंट्स, हर वर्ग को विकास से जोडने में सक्रिय हमारे सामाजिक कारिकरता, भारतिय समाज में आध्यात्मिक प्रवाह को बनाए रखने वाले सभी पंथों के आचार वा गुरुजन आप सभी ने मुझे अपने करतब्यों का निर्वेहन करने मे भरपूर सहयोग दिया है संग्छेप में कहूं तो समाज के सभी वर्गों का मुझे पूरा सहयोग, समर्थन वा आशीरवाद मिला है मेरे मनों मस्तिस्क में वे सभी छण विसेश रूप से अंकित रहेंगे जब मेरी मुलाकात अपनी सेनाओं, अर्द सैनिक वलों, तता पुलिस के बहादुर जवानों से होती थी उन सभी में देश प्रेम की अदभुद भावना देखने को मिलती है, अपनी विदेश यात्राओं के दोरान, जब भी परवासी भारतियों के साथ मेरा मिलना हुगा, हर बार मुझे मात्र भूमी के प्रति उनके गहरे प्यार और अपने पन का एहसास हुगा देश के सरवोच नागरिक पुरसकार समारों के दोरान, मुझे अनेग असाधरन प्रतिभाओं से मिलने का अवसर मिला, वे सभी पूरी लगन, अटूट समर्पन और द्रड निस्ठा के साथ एक बेहतर भारत के निर्मान में सक्री है इस प्रकार अनेग देशवासियों से मिलने के बाद मेरा यह विश्वास और भी द्रड हुआ कि हमारे निस्ठावान नागरिक ही बास्तविक रास्ट निर्माता है और वे सभी भारत को बेहतर बनाने के लिए प्रयासरत है ऐसे सभी निस्ठावान देशवासियों के हाथों में हमारे महान देश का भविस सुरक्षित है प्यारे देशवासियों अपने इन अनभवों से गुजरते हुए अक्सर मुझे अपना बच्पन भी याद आता रहा है कि किस तरह महत्पूर्ण अइतिहास से घटनाए हमारे विक्तिकत जीवन को प्रभावित करती रही जब अपने छोटे से गाउं में एक साधरान बालक के नजरिये से मैं जीवन को समझने की कोसिस कर रहा था तब देश को आजादी हासिल किये हुए कुछ ही साल हुए थे देश के पुनर निर्मान के लिए लोगों में एक नया जोस दिखाई देता था उनकी आखों में नए सपने थे मेरे दिलों दिमाग में भी एक दुन्दली सी कलपना उबर रही थी कि एक दिन शायद मैं भी अपने देश के निर्मान में भागीदारी कर सकूँगा कच्चे घर में गुजर बसर करने वाले एक परिवार के मेरे जैसे साधारन वालक के लिए हमारे गनतंत्र के सर्वोच संबाइधानिक पद के बारे में कोई भी जानकारी होना कलपना से परे था लेकिन यह भारत के लोकतंत्र की ताकत है कि इसमें हर नागरिक के लिए ऐसे रास्ते खुले हैं जिन पर चलकर वह देश की नियती को समारने में अपनी महतपूर्ण भूमका निभा सकता है कानपूर देहार जिले के परोख गाओं के आतिसाधारन परिवार में पला बढ़ा वह रामनात कोविन आज आप सभी देशवासियों को संबोधित कर रहा है इसके लिए मैं अपने देश की जीवन्त लोक तांत्रिक विवस्था की शक्ती को सत्सत नमन करता हूं चुकि मैंने अपने गाओं का उल्लेख किया है तो मैं इस बात का भी उल्लेख करना चाहूंगा कि राश्पती के कारकाल के दोरान अपने पैत्रिक गाउं का दोरा करना और अपने कानपूर के विद्याले में वयोब्रद सिक्षकों के पैर छूकर उनका आसीर बाद लेना मेरे जीवन के सबसे यादगार पलों में हमेशा सामिल रहेंगे इसी साल प्रधान मंत्री जी भी मेरे गाउं परों खाए और उन्होंने मेरे गाउं की धर्ती का मान बढ़ाया अपनी जड़ों से जुड़े रहना भारती संस्कृती की विसेस्ता है मैं युवा पीड़ी से यह अनरोद करूँगा कि अपने गाउं या नगर और अपने विद्यालियों तथा सिक्षकों से जुड़े रहने की इस परंपरा को आगे बढ़ाते रहें प्यारे देशवासियों आजकल सभी देशवासी आजादी का अमरत महोत्सो मना रहे है अगले महिने हम सब भारत की आजादी की 75 वी वर्स गाट मनाएंगे हम 25 वर्स की अवदी के उस अमरत काल में प्रिवेश करेंगे जो स्वतंतरता के सताबदी वर्स अर्थात 2047 में पूरा होगा ये विशेश अइतियासिक वर्स हमारे गणतंतर के प्रिगती पत्थ पर मील के पत्थर की तरह है हमारे लोगतंतर की ये विकास यात्रा देश की स्वर्णिम संभावनाओं को कारे रूप देकर विश्व समदाय के समक्ष एक स्रेष्ट भारत को प्रिस्तुत करने की यात्रा है आदुने काल में हमारे देश की इस गवरो यात्रा का आरंब बिटिस हुकूमत के दौरान राष्टवादी भावनाओं के जागरन और स्वाधिनता संग्राम के साथ हुआ उन्नीस्वी सताबदी के दौरान पूरे देश में परादिनता के विरुद अनेक विद्रो हुए देश वाशियों में नई आसा का संचार करने वाले ऐसे विद्रोहों के अधिकांस नायकों के नाम भुला दिये गए थे अब उनकी वीर गाथाओं को आदर सहित याद किया जा रहा है उन्नीस्वी सदी के अंतियम तता वीस्वी सदी के आरंफिक वर्सों में नवीन जन चेतनाओं का संचार हो रहा था और स्वाधिनता संग्राम की अनेक धाराएं प्रवाहित हो रही थी वर्स 1915 में जब गांदी जी स्वदेश लोटे उस समय देश में राश्रीता की भावना और भी प्रवल हो रही थी अनेक महान जन नायकों की उज्वल आकास गंगा का जैसा प्रकास हमारे देश को बीस्वी सदी के आरंबिक दसकों में प्राप्त हुआ वह बिस इतिहास में अतुल नहीं है जहां एक और आधनेक युक के एक रिशी की तरह गुर्दे और रविन रनाट टैगोर हमारी सांस्कृतिक विरासत से देश वासियों को फिर से जोड रहे थे वहीं दूसरी और बावा साब भीमराव आम बेटकर समानता के आदर्स की ऐसी पुर्ज और वकालत कर रहे थे जैसा अधिकांस विक्सित देशों में भी दिखाई नहीं दे रहा था तिलक और गोखले से लेकर भगत सिंग और नेताजी सुभाज संद्र बोस तक जवाहलाल नहरू, सरदार पटेल और श्यामा प्रशाद मुगरजी से लेकर सरोजनी नाइडू और कमला देवी चटोपा ध्याय तक ऐसी अनेक विभूतियों का केवल एक ही लक्ष के लिए ततपर होना मानवता के इतियास में अन्यतर नहीं देखा गया है मेरे मस्तिस्क में और भी कई विभूतियों के नाम उभर रहे हैं लेकिन मेरे कहने का ततपर ये है कि स्वाधीन भारत की विभिन परिकल पनाओं से संपन अनेक महामनेताओं ने भारत की स्वाधीनता के लिए त्याग और वलिदान के अदभुत उदाहरन प्रस्तुत किये इसमें कोई संदे नहीं है कि स्वाधिनिता संग्राम पर गांदी जी के परिवर्तनकारी विचारों का प्रभाव सबसे अधिक पड़ा और उस दोरान उन्होंने कोटी-कोटी देशवासियों की जीवन धारा को नई दिशा दे दी देवी और सर्जनों लोक तंत्र के जिस पत पर हम आज आगे बढ़ रहे हैं उसकी रूप रेखा हमारी संबिधान सभा द्वारा तैयार की गई थी उस सभा में पूरे देश का प्रतिनिधित्व करने वाले अनेक महान भाव में अंसा बेन मेहता, दुरगावाई देश मुख, राजकुमारी अमरत कौर, तता सोचेता करपलानी सहत 15 महिलाएं भी सामिल थी संबिधान सभा के सदस्यों के अमूल योगदान से निर्मित भारत का संबिधान हमारा प्रकास स्तंब रहा है और इसमें निहित, आदर्स, चिरकाल से संरक्षत भारतिये जीवन मूलियों का हिस्सा रहे हैं संबिधान को अंगी करत किये जाने से एक दिन पहले संबिधान सभा में अपने समापन बकतब में डक्टरा आमबेटकर ने लोक्तंत्र के सामाजिक और राजनेतिक आयामों के बीच के अंतर को स्पस्ट किया था उन्होंने कहा था कि हमें केवल राजनेतिक लोकतंत्र से संतुष्ट नहीं होना चाहिए मैं उनके सब्दों को आप सब के साथ साजा करता हूँ उन्होंने कहा था हमें अपने राजनेतिक लोकतंत्र को एक सामाजिक लोकतंत्र भी बनाना चाहिए राजनेतिक लोकतंत्र टिक नहीं सकता ये दिवे सामाजिक लोकतंत्र पर आधारित नहो सामाजिक लोकतंत्र का क्या आर्थ है? इसका आर्थ है जीवन का वे तरीका जो स्वतंदता, समानता और बंदुता को जीवन के सिध्धानतों के रूप में मानता देता है स्वतंत्रता, समानता और बंदुता के इन सिध्धानतों को एक त्री मूर्थी के अलग-अलग हिस्सों के रूप में नहीं देखना चाहिए उनकी त्रीमूर्थी का बास्तवे कर्थ यह है कि उनमें से किसी भी हिस्से को एक दूसरे से अलग करने पर लोकतंतर का बास्तवे कुद्देश ही समाप्त हो जाता है प्यारे देश्वासियों, जीवन मूल्यों की ये त्रीमूर्थी आदर्श युक्त, उदारता पूर्ण और प्रिर्णा दायक है इस त्रीमूर्थी को अमूर्थ अवधरना मात्र समझना गलत होगा केवल आदुने की नहीं, बल्कि हमारा प्राचीन इतिहास भी इस बात की गवाही देता है कि वे तीनों जीवन मूल्य हमारे जीवन की सच्चाई है उन्हें हासिल किया जा सकता है और बस्तुता उन्हें विभेन यूगों में हासिल किया भी गया है हमारे पूरवजों और हमारे आधुनिक रास्ट निर्माताओं ने अपने कठिन परिस्रम और सेवा भावना के द्वारा नियाय, सुतंदता, समता और बंदुता के आदर्सों को चरितार्थ किया था हमें केवल उनके पद्चिन्हों पर चलना है और आगे बढ़ते रहना है सवाल उठता है कि आज के संदर्व में एक सामान नागरिक के लिए ऐसे आदर्सों का क्या आर्थ है मेरा मानना है कि उन आदर्सों का प्रमुख लक्ष सामान वेक्ती के लिए सुख में जीवन का मार्ग प्रसस्त करना है इसके लिए सबसे पहले सामान लोगों की मूल भूत आवसकताएं पूरी की जानी चाहिए अब संसादनों की कमी नहीं है हर परिवार के पास बहतर आवास तता पीने के पानी और विजली की सुविधा उपलब्ध हो इस दिशा में हम काम कर रहे हैं ये बदलाव पिकास की बढ़ती हुई गती तता भेदभाव से पूर्टा मुक्त सुशासंद्वारा ही संभव हो सका है मूलभूत आवसकताओं को उपलब्ध कराने के बाद ये सुनिश्चित करना है कि प्रतेक नागरिक अपनी छमताओं का उपयोग करते हुए खुसी के अवसर तला से तथा अपने नितांत निजी गुनों का समचित उपयोग करते हुए अपनी नियती का निर्माण करे इस दिसा में आगे बढ़ने के लिए सिक्षा ही मुख सादन है मेरा मानना है कि राष्ट्री सिक्षा निती युवा भारतियों के लिए अपनी बिरासत से जुड़ने और 21 सदी में अपने पैर जमाने में बहुत सायक सिद्ध होगी उनके विकास मान भविस्य के लिए अच्छी स्वास्त सेवाएं अनिवार रहें कोविट की वैस्विक महामारी ने सार्वजनिक स्वास्त सेवा के बुनियादी धाचे में और भी अधिक सुधार की आवस्यकता को रिखांकित किया है मुझे खुसी है कि सरकार ने इस कारे को सर्वोच प्रात्मिक्ता दी है सिक्षा और स्वास्त सेवाओं का लाग उठाते हुए हमारे देशवासी सक्षम बन सकते हैं और आर्थिक सुधारों का लाब लेकर अपने जीवन निर्मार के लिए सर्वोच प्रात्म मार्ग अपना सकते हैं 21 सदी को भारत की सदी बनाने के लिए हमारा देश सक्षम हो रहा है यह मेरा द्रविस्वास है प्यारे देशवासियो अपने कारकाल के पांच बरसों के दोरान मैंने अपनी पूरी योगता से अपने दाइतियों का निर्वहन किया है मैं डक्टर राजंत प्रशाद, डक्टर एसरादा करशनन और डक्टर एपी जी अब्दुलकलाम जैसी महान विभूतियों का उत्रादिकारी होने के नाते बहुत सचेत रहा हूँ जब मैंने राजपती भवन में प्रवेश किया था तब मेरे ततकालीन पूरवर्ती स्रीप्रणम मुकरजी ने भी मेरे कर्तब्यों के बारे में मुझे बुद्धी मत्ता पूर्ण सुझाओ दिये फिर भी जब कभी मुझे किसी तरह का संसे हुआ तब मैंने गांदी जी का और उनके द्वारा सुझाए गए मूल मंत्र का सहरा लिया गांदी जी की सलाह के मताबिक सबसे अच्छा मार्ग दर्सक सिध्धानत ये था कि हम सबसे गरीब आदमी के चेहरे को याद करें और खुद से ये सवाल पूछें कि हम जो कदम उठाने जा रहे हैं क्या हुए है उस गरीब के लिए सहायक होगा मैं गांदी जी के सिध्धानतों पर अपने अटूट विश्वास को दोहराते हुए आप सबसे ये आगरे करूँगा कि आप प्रति दिन कुछ मिनिटों के लिए ही सही गांदी जी के जीवन और सिक्षाओं पर अवस्विचार करें प्यारे देश्वासियों हम सब के लिए माता की तरह पूज प्रकृती गहरी पीड़ा से गुजर रही है जलवाई परिवर्तन का संकट हमारी धर्ती के भविसे के लिए गंभीर खत्रा बना हुआ है हमें अपने बच्चों की खातिर अपने परियावरन अपनी जमीन हवा और पानी का संरक्षन करना है अपनी दिन्चरिया में तथा रोजमर्रा की चीजों का इस्तेमाल करते समय हमें अपने पेड़ों, नदियों, समुद्रों और पहाडों के साथ साथ अन्य सभी जीवजन्तूओं की रक्षा के लिए बहुत सावधान रहने की जरूरत है प्रथम नागरिक के रूप में यदि अपने देशवासियों को मुझे कोई एक सलाय देनी हो तो मैं यही सलाय दूँगा अपने वक्तब का समापन करते हुए मैं एक बार फिर सभी देशवासियों के प्रति हार्दिक कर्तग्यता व्यक्त करता हूँ भारत माता को सादर नमन करते हुए मैं आप सभी के उज्वल भविस्की मंगल कामना करता हूँ धन्वाद जैहिंद तो राश्ट्रपती रामनात कोविंद जिन्होंने बतोर राश्ट्रपती अपना राश्ट्र के नाम आखरी संबोधन दिया है इसमें उन्होंने बताया कि वो डॉक्टर राजेंदर प्रसाद, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, डॉक्टर सारुपली राधा क्रिश्नन के उतराधिकारी के तौर पर उन्हें काम करने का सौभाग्य मिला साथी राश्ट्र पती ने ये भी कहा कि हमारी धर्ती जो फिलहाल कई तरह की समस्याओं से जूज रही है, हमें उस पर ध्यान देने की जरूरत है साथी महात्मा गांधी को उध्रित करते हुए उन्हें कहा कि जब भी उन्हें किसी तरह की फैसले को लेकर कोई शंका होती है तो महात्मा गांधी के बारे में सूचते हैं और समाज के आखरी तपके में खड़े इन्सान के लिए वो फैसला सही है या नहीं उस पर उसे हिसाब से फैसला करते हैं राश्रपती का देश के नाम संबोधन अभी-अभी संपन्न हुआ गांधी जी के सिध्धानतों पर अटूर्ट भरोसा उन्होंने कहा साथ ही बताए कि किस तरह से एक छोटे से गाउं से उन्हें राश्रपती भवन तक पहुंचने का मौका मिला इसके लिए वे खुद को खुशकिस्वत मानते हैं